नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट AMCA प्रोजेक्ट को लेके, और अभी असल मायने में भारत को इस एयरक्राफ्ट की काफ़ी ज़रूरत पड़ने वाली है। कभी आपने सोचा होगा कि भारत को AMCA को डेवलप करने में इतना समय क्यों लग रहा है, जबकि हमारे बाद में साउथ कोरिया और टर्की जैसे देशों की तरफ से अपने अपनी फाइटर जेट के डेवलपमेंट को Start किया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी वो हमसे आगे निकल रहे हैं। इसके पीछे वैसे तो कई कारण हैं, लेकिन एक मेजर कारण ये कि भारत अभी अपने दम पर ही सभी सिस्टम को डेवलप करने की कोशिश कर रहा है और AMCA को डेवलप करने में भारत किसी भी फॉरेन कंपनी से या कोई देश से कोई मदद नहीं ले रहा है, जबकि बाकी दूसरे देशों से थोड़ा बहुत मदद ले रहे हैं। अगर खास करके के एफ ट्वेंटी वन की बात करें तो इसको डेवलप करने में काफ़ी फॉरेन कंपनी साउथ कोरिया को मदद कर रहे हैं और इसमें काफ़ी सारे इंपोर्टेड सिस्टम का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन वहीं पर एडीए की तरफ से अभी AMCA को डेवलप करने में पूरी तरीके से इंडिजिनस सिस्टम का इस्तेमाल करने का फैसला किया गया और इसी वजह से सभी बेसिक सिस्टम को डेवलप करने में काफ़ी टाइम लग चुका है। अभी भारत के पास AMCA के डेवलपमेंट को एक्सेलरेट करने का एक अच्छा मौका मिल सकता है, क्योंकि अभी Lockheed मार्टिन की तरफ से भारत को AMCA को डेवलप करने में गाइडेंस और सपोर्ट को प्रोवाइड करने की बात की गई है। Lockheed मार्टिन इकलौता ऐसा कंपनी है जिसके पास मल्टीपल स्टेल्थ एयरक्राफ्ट को डेवलप करने का अनुभव मौजूद है और वो अभी AMCA को डेवलप करने के लिए भारत के साथ अपनी कुछ टेक्नोलॉजी और एक्सपर्टीज को भी शेयर करने का ऑफर दे रहे हैं, जिसमें Lockheed मार्टिन की तरफ से अपनी automatic ground collision avoidance system की टेक्नोलॉजी को भी AMCA के लिए ऑफर करने की बात की गई है। लेकिन ये सभी टेक्नोलॉजी वो किस कंडीशन में भारत के साथ शेयर करना चाहती है अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। अगर वो AMCA की डेवलपमेंट में शामिल होना चाहते हैं और भारत को गाइडेंस को प्रोवाइड करना चाहते हैं, पार्टनर बनना चाहते हैं, वो तो अलग बात होगा। लेकिन अगर Lockheed मार्टिन का ये एम होगा कि अगर मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेंडर में एफ ट्वेंटी वन को भारत खरीदेगा तब जाके वो भारत को इसमें मदद करेंगे, तो ये भारत के लिए इतना अट्रैक्टिव ऑप्शन नहीं होने वाला है। अगला अपडेट स्ट्राइकर व्हीकल को लेके है, जो कि एक United State origin multipurpose armoured vehicle है। पिछले एक साल से इसको लेके कई बार खबर सामने आ चुकी थी कि अभी भारत और यूएस के बीच स्ट्राइकर व्हीकल को लेके बातचीत चल रहा है और यूएस की तरफ से इस व्हीकल को भारत को टीओटी के साथ ऑफर किया गया है। लेकिन इन व्हीकल को एक्चुअली भारत खरीदेगा किसी ने नहीं सोचा था, क्योंकि सेम सेगमेंट में हमारे पास टाटा और महिंद्रा की तरफ से मैन्युफैक्चर किए जाने वाले डब्ल्यू एच एफ व्हीकल मौजूद है, जो कि लगभग स्ट्राइकर व्हीकल की स्टैंडर्ड की व्हीकल होने वाला और इनको किसी भी रोल के लिए मॉडिफाई किया जा सकता है। और वो भी एक एट क्रॉस एट प्लेटफॉर्म है, जिस वजह से उनका जो चेसिस है वो स्ट्राइकर व्हीकल से कम नहीं है।
और उनको कई तरह के ऑपरेशन के लिए मॉडिफाई किया जा सकता है। लेकिन अभी यूनाइटेड स्टेट की डिफेंस सेक्रेटरी की तरफ से ये बात कंफर्म किया गया कि यूनाइटेड स्टेट और भारत के बीच अभी स्ट्राइकर व्हीकल को लेकर एक डील को फाइनल किया जा चुका है। इसमें भारत यूनाइटेड स्टेट से स्ट्राइकर व्हीकल की एमसराड यानी कि manoeuvre short range air defence variant को खरीदने वाला है, जिनको लोकली भारत में मैन्युफैक्चर किया जाएगा और इनकी टेक्नोलॉजी को भी भारत के साथ शेयर किया जाएगा। इसको एक मोबाइल एयर डिफेंस सिस्टम की तरह भारत इस्तेमाल कर सकता है, जिसको स्ट्राइकर ए वन के चेसिस के ऊपर बेस करके बनाया गया और इसमें कन्वेंशनल एयर डिफेंस मिसाइल के साथ साथ एक 50 किलोवाट की लेजर वेपन सिस्टम यानी कि डायरेक्ट एनर्जी वेपन प्लेटफॉर्म भी मौजूद रहेगा। इसे खास करके लो लेवल की थ्रेट को जैसे कि लो फ्लाइंग हेलीकॉप्टर्स, aircraft या फिर ड्रोन्स को टारगेट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और इनको खास करके इन्फेंट्री यूनिट के साथ मिलकर डिप्लॉय किया जा सकता है, जो कि उनको एयर डिफेंस कवरेज को प्रोवाइड कर पाएंगे। अभी पहले फेज के अंदर ऐसे 300 के आसपास व्हीकल को खरीदने की बात की गई है और अब इन व्हीकल के साथ साथ इनकी जो वेपन पैकेज है उनकी भी टेक्नोलॉजी को भी यूनाइटेड स्टेट की तरफ से भारत के साथ शेयर करने की बात की गई है, जो कि ओवरऑल देखा जाए तो एक अच्छा डील होने वाला है। लेकिन अगर डब्ल्यू एच वी व्हीकल की बात करें तो उसकी दिल में कहीं ना कहीं यहाँ पे दर्द जरूर होगा, क्योंकि अगर आपके पास काबिलियत हो और अपनी उसकी कदर ना करे तो दुख जरूर होता है। और टेक्निकली डब्ल्यू एच वी व्हीकल को हम जैसे चाहे वैसे मॉडिफाई कर सकते हैं। इसमें एक 105 एम की टरेट को लगा दिया जाएगा तो ये एक लाइट टैंक बन सकता है। 30 एम की कैनन का इस्तेमाल करेंगे तो ये इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल बन सकता है। एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल को इसमें इंटीग्रेट करेंगे तो एक टैंक डिस्ट्रॉयर बन जाएगा, anti tank guided missile carrier बन जाएगा। और हमारी very short range air defence system को इसमें इंटीग्रेट करेंगे तो ये वर्तमान यूएस जिन स्ट्राइकर व्हीकल को हमको ऑफर कर रहा है उसी स्टैंड का व्हीकल बन सकता है। और ये सभी ऑक्सिलरी सिस्टम जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, सभी सिस्टम हमारे पास पहले से ही मौजूद है, जिनको सेपरेटली हमको डेवलप करने की ज़रूरत नहीं है। जिस वजह से अगर हम चाहें तो हम खुद की सेम स्टैंडर्ड के व्हीकल को भी मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, लेकिन फिर भी हम बाहर से इनको इम्पोर्ट कर रहे हैं। अगला अपडेट drdo की तरफ से है। अभी अगर इंडियन नेवी की सबसे ताकतवर Maritime सर्वेलेंस aircraft की बात करें तो वो पी एट aircraft है और अभी हम ऐसे 12 aircraft को ऑपरेट कर रहे हैं। नेवी ऐसे एडिशनल 6 से 8 aircraft को एक्वायर करना चाहती है, लेकिन ये aircraft काफ़ी महंगे होते हैं, जिस वजह से इनको एक्वायर करना इतना आसान नहीं होता और इसके लिए बजट की काफ़ी ज़रूरत पड़ती है। इस बीच drdo की तरफ से इन aircraft की एक देसी अल्टरनेटिव को भी डेवलप करने का प्लान किया गया था, जिसमें भारत में ही बनाए जाने वाले C-295 aircraft को बेस की तरह इस्तेमाल करने का फैसला किया गया था और उसको बेस करके एक Maritime सर्वेलेंस और पेट्रोल aircraft को डेवलप करने का काम रखा गया था, जो कि हमारी पी एट aircraft की स्टैंडर्ड का aircraft हो पाएगा और सस्ता पड़ेगा। इस प्लान के अंदर टोटल दो स्पेसिफिक वेरिएंट को बनाने का फैसला किया गया था, जिसमें नेवी के लिए बनाए जाने वाले वेरिएंट को medium range maritime reconnaissance aircraft या M R M R aircraft कहा जाएगा और इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए डेवलप किए जाने वाले aircraft को MMMA यानी कि मल्टी मोड Maritime aircraft कहा जाएगा।
तो अभी इन दोनों aircraft को बनाने के लिए drdo की तरफ से डेवलपमेंट और प्रोडक्शन पार्टनर की तलाश किया जा रहा है, जिसके साथ मिलकर इसमें वो इस्तेमाल होने वाली सेंसर्स और रडार्स को डेवलप करने वाले हैं और बाद में इनको मैन्युफैक्चर करने वाले हैं। इनमें से जो सबसे मेन सेंसर होने वाला है वो एक पावरफुल एएसआर रडार होने वाली और drdo के मुताबिक वो इसके लिए एक एस बैंड की रडार को डेवलप करने वाले, जिसे खास करके नेत्र अवेक्स में इस्तेमाल होने वाले रडार से डिराइव किया जाएगा। लेकिन इसमें खास बात यह होगा कि इसको एयर टू एयर ऑपरेशन के अलावा एयर टू सरफेस ऑपरेशन के लिए मॉडिफाई किया जाएगा ताकि ये बेहतर तरीके से सरफेस टारगेट डिटेक्ट और ट्रैक कर पाएगा। अगला अपडेट Brahmos Missile को लेके है और आज ऑफिशियली भारत की तरफ से Brahmos Missile को Philippines को डिलीवर कर दिया गया है। indian एयरफोर्स की तरफ से दिए गए इन्फॉर्मेशन के मुताबिक Brahmos Missile की पहली कंसाइनमेंट को अभी indian एयरफोर्स की तरफ से एक सी सेवेंटीन और एक सिविलियन I L seventy six aircraft की मदद से Philippines को डिलीवर कर दिया गया है और इनको Philippines की क्लार्क एयरबेस में उनको डिलीवर किया गया है। सबसे पहले 2022 में Philippines की तरफ से लगभग 375 मिलियन डॉलर की कीमत में भारत से Brahmos Missile की तीन बैटरी को खरीदने का फैसला किया गया था और डील साइन होने के लगभग दो साल के अंदर ही भारत की तरफ से ब्रह्मोस को Philippines को डिलीवर कर दिया गया। वैसे भारत अभी से लगभग दो से तीन महीने पहले ही Philippines को पहली ब्रह्मोस को डिलीवर करने वाला था, लेकिन Philippines में ब्रह्मोस की डिप्लॉयमेंट साइट की कंस्ट्रक्शन पूरा ना होने की वजह से और Philippines में उस वक्त बहुत ही हैवी बारिश होने की वजह से Philippines की रिक्वेस्ट पर कुछ दिन तक इसको पोस्टपोन किया गया था। अभी ब्रह्मोस को सी सेवेंटीन और I L seventy six की मदद से डिलीवर करने को लेके भी कई लोग सवाल कर रहे हैं कि आखिर एक बार एक सी सेवेंटीन कितने ब्रह्मोस बैटरी को कैरी कर पाएगा, तो हमें इन सभी तीन बैटरी को Philippines को डिलीवर करने में कितना समय लगने वाला है। तो बात ऐसी है कि भारत पहले से शिप के जरिए जो मेजर कंसाइनमेंट था उनको Philippines को भेजा जा चुका है। ये बस एक फॉर्मेलिटी था, साथ ही कुछ बचे कुछ कंसाइनमेंट का ऑर्डर था जिसको इसमें डिलीवर किया जा रहा है। जैसे कि आप जब शोरूम में जाते हैं, कोई नई गाड़ी खरीदते हैं तो आपको एक बड़ा सा चाबी दिया जाता है, वो बस फोटो खिंचाने के लिए होता है और उसका असल गाड़ी को चलाने के साथ कोई काम नहीं होता है। वहाँ पर भी कुछ ऐसा ही सिस्टम चल रहा है अभी। जो ऑफिशियल Philippine सी सेवनटीन में गए थे, ये बस फॉर्मेलिटी थी जिसको डिलीवरी के टाइम पर करना काफ़ी ज़रूरी था, लेकिन आगे चल के जो मेजर शिपमेंट होने वाले वो ज़्यादातर शिप के जरिए Philippines को डिलीवर होने वाला है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।